आपका स्किन का सिचुएशन क्लियर होने के साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट और इसके अलावा और भी क्या क्या चीज़ें मुझे आपको ये देखा को
सेकेंड क्लास में
अंडरग्राउंड मशीनरीज में सबसे स्टार्ट करते हैं अभी नई टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग, ठीक है। सबसे पहले अपन जो पहली सबसे मतलब कि बोला जाए तो सबसे ज़्यादा सक्सेस और सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन देने वाली टेक्नोलॉजी जो इंडियन कोल माइंस में सक्सेस हुई है, ठीक है, तो उसके बारे में बात करते हैं। उसके बाद फिर हम जो हमारा इससे पहले जनरली अगर मैं बात करूँ तो जो भी अंडरग्राउंड में देखे होंगे उन्होंने एलएचडी और एचडीएल, ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग देखा होगा। और एलएचडी एचडीएल के अलावा इन्होंने देखा होगा कि पहले ब्लास्टिंग की जाती है, ठीक है। अंडरग्राउंड का थोड़ा फिनोमिना देख लेते हैं, उसके बाद आगे की ओर बढ़ते हैं। पहली चीज़ आप लोगों ने देखी होगी कि ये सबसे पहले तो ब्लास्टिंग की जाती है, ठीक है। अंडरग्राउंड मशीनरीज की पहली क्लास है, ब्लास्टिंग की जाती है। ब्लास्टिंग के बाद फिर आपका एलएचडी और एचडीएल दोनों में से कोई एक मशीन आपने लगा हुआ देखा होगा, ठीक है। और एलएचडी और एचडीएल एज पर ग्रेडियंट, ठीक है, के अकॉर्डिंग वैसे तो जनरली एलएचडी का उपयोग ही इस समय किया जा रहा है, एचडीएल पहले आई थी, ठीक है। एचडीएल का एक एडवांस वर्जन है एलएचडी, लेकिन जहाँ पर सिम का ग्रेडियंट ज़्यादा होता है, जैसे मान लीजिए दो से चार सेक्शन चल रहे हैं अगर, तो चार सेक्शन अगर चल रहे हैं टोटल, तो चार में से एक सेक्शन कोई ऐसा हो जहाँ पर सिम का ग्रेडियंट बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ हम एचडीएल चलाते हैं। एचडीएल तो वहाँ ज़्यादा ग्रेडियंट में चलाने का मतलब ये है क्योंकि ये क्रॉलर माउंटेड होता है। क्या होता है? क्रॉलर माउंटेड, ठीक है। देखिए टायर माउंटेड और क्रॉलर माउंटेड, जहाँ भी आपका क्रॉलर माउंटेड होगा तो उसे क्यों बनाया जाएगा? हाईली ग्रेडियंट के लिए। और एलएचडी जो होता है वो क्या होता है? ये होता है आपका टायर माउंटेड। तो जो जहाँ पर हमको ग्रेडियंट कम है और स्पीड प्रोडक्शन तो सबको चाहिए और जल्दी चाहिए, ज़्यादा चाहिए पहली बात तो, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग हम वहाँ पर क्या लगाते हैं? एलएचडी। लेकिन हम पहले बात करेंगे स्टार्टिंग में सीएम कंटिन्यूस माइनर की। अब ये कंटिन्यूस माइनर क्या है? कंटिन्यूस माइनर एक ऐसा मशीन है अंडरग्राउंड में जो कि पूरी तरीके से ब्लास्टिंग, इस मशीन की वजह से blasting with coal cutting, blasting पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया इसने, कोल कट किया प्लस लोडिंग, ठीक है। ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी है।
अब जैसे कि आपने इस मशीन पर देख रहा होगा फोटो पे डायग्राम, अंडरग्राउंड की मशीन के अकॉर्डिंग इसने क्या किया है कि ये जो आप देख रहे हैं सर्कल वाला भाग जहां पर से लिखा हुआ कटर हेड, इस कटर हेड में ये आपके कटिंग ड्रम्स हैं, ठीक है। इस कटर हेड में ये आप देख रहे होंगे कटिंग यूनिट्स लगे हुए हैं और इसमें आपका टीथ लगा हुआ है, ये आपका टीथ है, ठीक है। जगह जगह पे teeth, coal, coal cutting teeth इसमें लगे हुए हैं, क्लियर है। और इसमें वाटर स्प्रिंकलिंग का दो पॉइंट्स जुड़े दिए हुए हैं, ठीक है। इसके साथ ही इसमें methane sensor as a safety device दिया जाता है। वैसे अगर वाटर स्प्रिंकलिंग की बात करूँ तो वो भी एक प्रकार का सेफ्टी डिवाइस है। जब तक कि सेफ्टी जब तक कि आप लोगों का सेफ्टी, जब तक कि वाटर स्प्रेइंग ये चालू होने से पहले वाटर स्प्रेइंग इसका चालू होता है। अगर वो वाटर स्प्रेइंग नहीं चालू होगा तो ये मशीन चालू नहीं होगा। एक प्रकार से वाटर स्प्रेइंग भी इसका क्या है, एक प्रकार का सेफ्टी डिवाइस ही है, पहला। दूसरा क्या है, इसमें कोल कटिंग टीथ में मीथेन सेंसर लगे होते हैं जो कि 0.5, मेरे हिसाब से पीपीएम से 0.5 पीपीएम से ज़्यादा होने पर मशीन अपने आप ब्रेक हो जाती है, मतलब ब्रेक हो रही है, बंद हो जाती है, ठीक है। इसका जो आप ये हाइड्रोलिक पार्ट देख रहे होंगे नीचे में, जहां पर मेरा, जहां पर दिख रहा, जहां पर मेरा पेन जा रहा है, दो में थोड़ा बड़ा कर लिया जाए। अभी देखिए ये जो मेरा पेन जा रहा है जहां पास, ठीक है, तो ये क्या करता है कि अप एंड डाउन मूवमेंट के लिए इसका मूवमेंट समझिए, क्योंकि इसमें पूछता है कटिंग किस प्रकार होता है, ठीक है। जैसे बकेट व्हील एक्सकेवेटर जो था ओपन कास्ट में, वो कैसा करता रहा, हॉरिजॉन्टल कट करता रहा, ठीक है। और इसका मूवमेंट कैसा हो रहा है हाइड्रोलिक से, जब तक ये एक कट जहां आप लगाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर पहली बात तो ये क्रॉलर माउंटेड है, ये नीचे में देखिए क्या बोल रहा है कि ये देखिए कौन सा कैटरपिलर ट्रैक ड्राइव, ये क्रॉलर माउंटेड मशीन है, ठीक है। अब ये जो इसके पिक्स हैं, ये जैसे मान लीजिए कि आपका ये चौड़ा सा फेस है, रुकिए, जैसे कि मान लीजिए ये आपका कोल फेस है, ठीक है। आपने सीएम यूनिट को यहाँ लगा दिया, ठीक है। अब सीएम यूनिट क्या करेगा कि पहले हॉरिजॉन्टल इधर नहीं भागेगा, वह पहले पूरे फेस का अप से लेकर डाउन तक कट करेगा, ठीक है, ऊपर से लेकर नीचे तक। क्यों? क्योंकि आप अगर डायग्राम में देखेंगे, डायग्राम में आप देखिए कि आपका साइड का भागने का नहीं है इसका, ठीक है, क्योंकि ये क्रॉलर माउंटेड है तो इसको साइड साइड में आपको ऑपरेटर के द्वारा खसकाते हुए आगे की ओर बढ़ाना है, ठीक है। इसको ऑपरेटर इसको आगे की ओर बढ़ाते रहना है। जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। अब इसमें अप एंड डाउन मूवमेंट के लिए ये दे दिया। इसके बाद यहाँ पास देखिए जस्ट नीचे में जैसे कोल कटेगा तो ये गैदरिंग आर्म्स दिए हुए हैं। क्या दिया हुआ है? Gathering arms. इस गैदरिंग आर्म्स के द्वारा, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है, इस कोल कटिंग, ये कोयला यहाँ से काटेगा, इस गैदरिंग आर्म में आएगा और इस गैदरिंग आर्म के द्वारा यहाँ पास आपका कन्वेयर बूम लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ से गैदरिंग आर्म है, गैदरिंग आर्म क्या करता है, जैसे हम ये मान लीजिए कि आपके दो हैंड्स हैं, ठीक है, ये दो हैंड्स हैं, यहाँ पास आपका कटिंग के द्वारा यहाँ पास कोयला गिर रहा है। सेम इस डायग्राम पे देखिए आप, ये क्या है, यहाँ पास कोयला गिर रहा है इस जगह पर, ठीक है, और ये समेट रहा पीछे की ओर, पीछे की ओर, और यहाँ पास आपका क्या लगा हुआ है, चेन लगे हुए हैं, ठीक है, कन्वेयर चेन है, और कन्वेयर चेन के द्वारा ये कन्वेयर बूम दिख, दिख रहा होगा आपको, ये पीछे जाता है और यहाँ पीछे पे आपका शटल कार लोडिंग पॉइंट पे क्या लगा रहता है, शटल कार लगा रहता है, और उस शटल कार के द्वारा वो, वो कहाँ पहुंच जाता है, डायरेक्ट पहुंच जाता है आपका, सॉरी होगी किसी को। अब इसमें क्या हो रहा था, कटिंग यूनिट था, कटिंग यूनिट के बाद देखिए जो कोयला आपका फेस, मान लीजिए कि ये पूरा का पूरा फेस है, ठीक है, ये फेस से जो कोयला कट कर रहा था, ये कोयला कट करने के बाद ये आ रहा था इस वाले ड्रम पे, और ये गैदरिंग आर्म्स लगे हुए थे, और ये गैदरिंग आर्म्स क्या कर रहे थे कि ये गैदरिंग आर्म्स के द्वारा, ये गैदरिंग आर्म्स के द्वारा कोयला यहाँ पास चेन कन्वेयर था, ये खींच रहा था। जैसे हम जनरली जो मैंने बताया, ये एक हाथ लगा होता है, यहाँ पास पूरा का पूरा मटेरियल गिरता है और ये पूरा, ये यूनिट पूरा आपका ऐसे ऐसे खींचते रहता है, इधर चलते रहता है, चलायमान होता है ये, ठीक है, ये मूव करते रहता है। सेम जैसे आप ये देखेंगे तो ये वाला जो पोर्शन है ना, ये मूव करता रहेगा, अपन यूट्यूब में भी अपन देख लेंगे। और यहाँ पर आपका क्रॉलर चेन लगा रहता है, फ्लाइट बार लगा रहता है और उससे ज़्यादा डायरेक्ट चले जाता है वह पीछे में कन्वेयर बूम, और यहाँ पर शटल कार के द्वारा वह मटेरियल चला जाता है। फिर हम बगल में जैसे ये पूरा कटिंग हो जाता है, एक ऊपर से मतलब हॉरिजॉन्टल आपका ऊपर से चालू होता है, डाउन पोजीशन है, पूरा वर्टिकल चलता है, ठीक है। फिर बगल में आता है, फिर ऊपर से अपन सेट करते हैं वापस मशीन को, क्योंकि ये मशीन ऊपर अप एंड डाउन के लिए है, ठीक है, ये कटिंग यूनिट्स है। अब <clears throat> इसके कुछ पार्ट्स को ध्यान दीजिएगा। The main parts of continuous miner, continuous miner के मेन पार्ट्स कौन कौन से हैं? कटिंग पिक्स है, ठीक है, कटर ड्रम है, ये जो ड्रम लगा है ये कटर ड्रम है, हाइड्रोलिक सिलेंडर्स है, ये जो हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक सिलेंडर्स है, गैदरिंग आर्म्स है, जैसे कि ये जो लगे हुए हैं ये गैदरिंग आर्म्स है, ठीक है, ये देखिए ये इधर की ओर खींच रहे हैं। ये आपका दिख रहा होगा कन्वेयर, ये देखिए आपका, ये आपका चेन कन्वेयर है, फ्लाइट बार लगा हुआ है, ये आपके बूम्स है, ये आपका ट्रैक्शन है जिसके ऊपर ये घूम रहा है, ठीक है, और ये आपका चेन कन्वेयर है। ओके, तो आप ये वैसे देखिए कटर हेड, कटर हेड मतलब आपका ये वाला भाग जो आपका कोयला कटिंग कर रहा है, गैदरिंग आर्म जो कोयले को यहाँ पास से समेट करके चेन कन्वेयर पे डाल रहा है, सेंट्रल चेन कन्वेयर, ये आपका जो चेन कन्वेयर है जिससे कोयला होकर के पीछे चेन कन्वेयर में जाकर के शटल कार में गिर रहा है, क्रॉलर माउंटेड चेसिस, आपका ये क्रॉलर माउंटेड चेन है जो, और वाटर स्प्रे एंड स्क्रबर। देखिए वाटर स्प्रे एंड स्क्रबर क्या हुआ, वाटर स्प्रे और स्क्रबर आपका हो गया जो स्प्रेइंग करता है पानी को लगातार आपको यहाँ पास लगातार, जैसे डस्ट के लिए, जैसे मैं बोला कि मशीन चालू होने से पहले ही आपका स्प्रेइंग चालू हो जाता है, और अगर स्प्रेइंग नहीं चालू हुआ, ठीक है, अगर स्प्रेइंग नहीं चालू होता है तो मशीन तब तक स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। अब इसमें एक चीज देखिए, कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस माइनर के साथ साथ इसकी सेफ्टी फीचर्स भी अपने को देखना है। सबसे पहले आप क्या देखते हैं कि कटर हेड है, ठीक है। अब एक कटर हेड में क्या लगा रहता है, कटिंग ड्रम, ठीक है। इस कटिंग ड्रम के साथ क्या अटैच रहता है, ये पिक्स, जिसको हम पी आई सी एक पिक्स कह रहे हैं, कटिंग पिक्स रहता है, ठीक है। अब इस कटिंग पिक्स के बाद कोयला कट होने के बाद कहाँ आ रहा है, गैदरिंग आर्म में। जब गैदरिंग आर्म में आ रहा है उसके बाद कहाँ जा रहा है, बूम कन्वेयर में। और बूम कन्वेयर या चेन कन्वेयर, अब बेल्ट कन्वेयर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, जो वहाँ होता है उसका। फिर उसके बाद कहाँ जा रहा है, शटल कार में। यहाँ पास आपका शटल कार, मान लीजिए आपका सबसे पास में डिस्ट्रिक्ट का जो बेल्ट है वो यहाँ पास है, दोनों में आपका साइकिल टाइम है कि यहाँ पास मटेरियल पूरा ना हो तो आप क्या करते हैं कि आपका मटेरियल नीचे डाउन पे ना गिरे तो हम चार शटल कार लगा देते हैं, ठीक है। कई जगह पे तीन लगा दिए, ठीक है, जितना भी आपको लगता है। फिर वो शटल कार क्या करता है, शटल कार जो आपका डिस्ट्रिक्ट का बेल्ट होगा वहाँ जा करके डिस्पैच कर देगा, और डिस्ट्रिक्ट के बेल्ट, बेल्ट से मेन कन्वेयर में, और मेन कन्वेयर से आपका मेन बंकर पे, अगर आपका बंकर है तो, और नहीं है तो डायरेक्ट सरफेस पर पहुँचा दिया जाता है, ठीक है। ओके, चलिए इसके कुछ आप रियलिस्टिक डायग्राम देखिए। यहाँ पर देखिए ये जो पोर्शन है ये यहाँ पास अटैच है, और यही पोर्शन आपका डाउन जाता है, ठीक है, फिर अप जाता है, फिर आपको मशीन ऊपर से लगाया, ये कट किया, फिर आपको वापस से भेजा मशीन को, फिर वहाँ से एक लगाया, फिर एक कट करते हुए नीचे आया। अब इसमें क्या रहता है कि ऑपरेटर केबिन आपको कहीं नहीं दिख रही होगी, क्यों? क्योंकि ये रिमोट कंट्रोलिंग डिवाइस है। क्या है ये? Remote controlling device. 100 metre के रेंज से दूर से आप कहीं से भी रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। कितने मीटर से? लिख लीजिएगा कि 100 मीटर दूर से आप कहीं से भी रिमोट कंट्रोलिंग इस डिवाइस का उपयोग, ये जैसे आपका बच्चे गेम खेलते हैं ना, कुछ वैसा रहता है, तो इसमें बहुत सारी सेफ्टी मेजर्स आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर, यहाँ पर और अच्छे समझ में आ गया। ये देखिए आपका फ्लाइट बार लगा हुआ है, चेन क्रॉलर, ये चेन लगे हुए हैं, दिख रहे होंगे। और वैसे ही इस जगह पे भी देखिए, यहाँ पर आपका क्रॉलर पूरा का पूरा गैदरिंग आर्म्स इसमें इंस्पेक्ट कर रहे हैं। चलिए इसका डिस्क्रिप्शन आप कुछ पढ़ लेते हैं। सबसे पहला देखिए, it is a cutter loader machine. ये क्या है? Cutter plus loader machine. It is a cutter loader machine, cutting plus loading, ठीक है। इसलिए इसे क्या, क्या कहा जाता है? It is a cutter loader machine, cutting plus loading. It cannot cut coal as well as load coal, sorry, it can cut coal as well as load, मतलब कि ये कोल को कट भी करता है और लोड भी करता है। इसलिए कई बार आपको ऑप्शन में आ जाता है कंटिन्यूस माइनर का क्या वर्क है, तो पहला लिखे रहेगा कटिंग, फिर दूसरा आपको लोडिंग, तीसरा रहेगा कटिंग प्लस लोडिंग। तो ऐसे करके इसलिए इसको याद रखिएगा कि इसे कटर लोडर कहा जाता है। It does not need any drilling blasting operation. देखिए इसमें ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग ऑपरेशन नहीं होता है, डायरेक्ट कोल कट हो रहा है। एक सेफ्टी फीचर्स आपको ब्लास्टिंग से बचाता है, ब्लास्टिंग के वाइब्रेशन से बचाता है, ब्लास्टिंग से होने वाली दुर्घटनाओं से बचाता है, ठीक है। अब इसके बाद जैसे आप मान लीजिए कि आपने कोल कट कर लिया, ठीक है, तो इसके बाद जो आपकी मशीन, जैसे कई सारी आपने मशीनें देखी होंगी कि रूफ बोल्टिंग की, ठीक है। अब क्या मशीन, आप अगर वर्किंग मान लीजिए आपने लगा दिया कंटिन्यूस माइनर और आप डिपेंडेंसी कर रहे हैं कि हमारा रूफ बोल्टिंग किससे हो, बाय द, मैं बोलूँ तो रूफ बोल्टिंग आपका हो, अ, क्या नाम है, मैन पावर के द्वारा, मतलब कि नॉर्मल जैसे अपन देखे हैं मशीन के द्वारा नहीं होगा। तो एक्चुअल में फिर ऐसे में क्या होता है ना कि लॉस होता है। तो इसलिए हम क्या करते हैं जनरली जहां पास भी हम सीएम लगाते हैं, कंटिन्यूस माइनर लगाते हैं, तो जो कि ये एक दिन में कम से कम मुझे लगता है कि 10 से 12 मीटर, अ, 10 से 12 मीटर रहा हूँ, लगभग 70, इसका एक बार देखना पड़ेगा, 10-12 मीटर आगे बढ़ जाता है। जस्ट सेकेंड, ठीक है, एक बार इसमें देख लेता हूँ मैं। तो इसलिए ना अपन वहां पास क्या लगाते हैं, बोल्टर मशीन लगाते हैं, बोल्टर मशीन। अब ये बोल्टर मशीन क्या होता है, बोल्टर मशीन दो टाइप के आते हैं, एक होता है आपका क्वाड बोल्टर और एक होता है आपका ट्विन बोल्टर। ठीक है, जैसे जैसे हमारा रूफ एक्सपोज हो गया, जैसे आपने कोल कट कर लिया, कोल कट करने के बाद आपने क्या किया कि जैसे देखिए, it can cut 10 to 12 ton coal per minute, 10 से 12 टन कोल पर मिनट काटा जाता है। ठीक है, अब जब 10 से 12 टन कोल पर मिनट कट रहा है तो ये कम से कम फेस एडवांस कर देता है। हम्म, देखिए ये इसको लिख लीजिएगा कि मैं according to the given data 60 से 80 metre per day, 60 to 80 metre, सोचिए एक दिन में कटिंग कर देता है 60 से 80 मीटर, इतना इसका है। और जबकि आप जो ब्लास्टिंग करते हैं, एक राउंड की ब्लास्टिंग जो होती है वह मुश्किल से 1.5 मीटर, इतना ही फेस एडवांस होता है। डिफरेंस देख लीजिए आप। आप 3 शिफ्ट में मान लीजिए कि आपने चार, तीन राउंड की ब्लास्टिंग की तो आपका कितना मीटर फेस बढ़ेगा, लगभग 4.5 मीटर। और ये तब तक में कितना प्रोडक्शन कर दे रहा है एक दिन में, 60 से 80। मतलब कि अगर फेस एडवांस भी हुआ है, 3 शिफ्ट की बात करूं तो मैं साढ़े चार, साढ़े चार मीटर, साढ़े चार मीटर, मतलब कि आपका हो गया ये five fifteen, one carry, four one four, four two eight, four three twelve, one thirteen, तेरह दशमलव पाँच मीटर पूरे दिन में। ठीक है, और यहीं पास आप सीएम अगर लगा दिए तो सोचिए प्रोडक्शन कितना हो जा रहा। ये, ये आपको फायदा पड़ता है सीएम लगाने से।
तो इसको लिख लीजिएगा कि एक दिन में ये 60 से 80 मीटर, ये आपका देखिए डिपेंड करता है कि आपकी मशीन कितने, आपका सीम कितने हाइट पे है, कितनी मोटी सीम है, ठीक है, अलग-अलग सीम की थिकनेस के लिए अलग-अलग ये आता है। अब दूसरा क्या है, production for standard height. Standard height के लिए प्रोडक्शन जनरली अगर मैं बोलूँ, अगर स्टैंडर्ड हाइट का मतलब क्या हो गया, स्टैंडर्ड हाइट का मतलब है कि मान लीजिए कि आपका सिम इतना बहुत ज़्यादा हाइटेड है, मतलब हाइटेड मतलब अपन जनरली क्या मान के रखते हैं कि 3 मीटर, ठीक है, और 4.5 मीटर, 3 मीटर की हाइट होनी चाहिए स्टैंडर्ड और 4.5 मीटर की आपकी चौड़ाई होनी चाहिए। अब आपकी सीम जो है 5 मीटर की है, तो 5 मीटर पूरा कटिंग तो नहीं करेगा ना, 5 मीटर जो है पूरा कटिंग नहीं करेगा, तो इस कारण से हम दो फेस में कट लगाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो सीएम की जो गैलरी ये बनती है काफी बड़ी लंबी चौड़ी बन जाती है, ठीक है। तो 60 से 80 मीटर पर डे, और अगर स्टैंडर्ड आपका सीम है, ठीक है, स्टैंडर्ड सीम की बात करें तो लगभग ये 1500 से 1600 टन पर डे इसका प्रोडक्शन है। क्योंकि देखिए आपका जो ये सेकंड क्लास में पूछा गया है 2015 के में कि एक कंटिन्यूअस माइनर का एवरेज प्रोडक्शन कितना होता है, तो एक्चुअल में according to me it is depend only on the seam, ठीक है। लेकिन अगर स्टैंडर्ड पूछा जाए तो आप इसे रट लीजिएगा कि 1500 से 1600 टन पर डे इतना प्रोडक्शन आपका होना चाहिए। पहली बात क्लियर है सभी को। अब इसके डायमेंशन की अगर मैं बात करूं तो देखिए एक्चुअल में ये 3-4 प्रकार के आते हैं। अब कौन सा मशीन, जैसे कि मैं आपको पहले ही बताऊं टाइप्स ऑफ, अगर मैं बोलूं एक यहाँ पास मान लीजिए लिखते हैं टाइप्स ऑफ सीएम, ये आपका एक बस एक जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, types of CM continuous miner. अब देखिए इसमें आता है एक 14 सीएम सीरीज, ठीक है। ये 14 सीएम सीरीज किसके लिए होता है, lower to mid seam application के लिए, ठीक है। मान लीजिए कि आपका जो कंडीशन है ठीक ठाक है और आपकी ऑप्टिमम सर्विस लाइफ है, ठीक है, तो लोअर टू मिड सीम है। अगर आपकी सीम की सीम देखिए एक्चुअल में ये जो टाइप्स ऑफ सीएम है, सीम का एप्लीकेशन है, कितनी मोटी सीम है, तो 14 CM series continuous miner series, ये किसके लिए, मान लीजिए पतली पतली सीम है, पतली से लेकर के आपके जो माइंस में है मोटी सीम है, मिड मतलब मोटी मतलब आप कितना बोलेंगे, तीन, तीन मीटर तक की अंडरग्राउंड सीम, तो 3 मीटर तक की आप मिडिल सीम बोल सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ जैसे एक सीरीज आता है इसमें 12 सीएम सीरीज, ठीक है, ये किसके लिए है, मिडिल टू हाई, मिडिल टू हाई। अब ये हाई कितना, मतलब अप टू पाँच मीटर तक, पाँच मीटर तक की जो आपकी सीम की आ, मोटाई है वहां तक ये जो कंटिन्यूअस माइनर है वह कोयले को कट करने की कैपेसिटी इतने हाइट की, मतलब जो आपका up and down movement hydraulic से हो रहा है, तो आप सोचिए कि जीरो से लेकर के आपका पाँच मीटर हाइट तक इसका बूम पूरा उठेगा और वहां तक कट करके आएगा। ट्वेल्व सी एम सीरीज का ऐसा है, ठीक है। वैसे हम जनरली फोर फोर्टीन एच एम सीरीज एक होता है, ये एच एम सीरीज क्या है, ये डीप कट कैपेबिलिटी होता है, इसमें फेस चेंज करने की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती और ये प्रोडक्शन को इंक्रीज कर देता है, ठीक है, इंक्रीज प्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि इसमें डीप कट कैपेबिलिटी होती है, जो कट करने की कैपेसिटी होती है एकदम डीप कट करने की रहती है, ठीक है, ज़्यादा गहराई तक काटने की, ऊपर ऊपर नहीं। तो उससे क्या होता है, ज़्यादा जल्दी प्रोडक्शन होता है। जो भी चीज़ आपकी ज़्यादा, जैसे मान लीजिए ये सीम है, अब मैं बस ऊपर की कट करके निकाल रहा हूँ, और कोई है जिसपे डीप कट, इतना कट करने की कैपेसिटी है, तो प्रोडक्शन आपका जल्दी बढ़ेगा, ज़्यादा होगा, नॉर्मल सीरीज है। तो ऐसा ये सीरीज आता है, वो डिपेंड करता है कि आपका जो सीएम है, कंटिन्यूअस माइनर है, वह कैसा आप उपयोग कर रहे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा प्रोडक्शन। लेकिन अगर आपसे फिर भी पूछा जाए कि एवरेज प्रोडक्शन सीएम का कितना है, तो आप इसे याद कर लीजिए पंद्रह सौ से सोलह सौ टन पर डे इतना प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। सबसे पहला क्या है कि it does not need any drilling and blasting operation, it requires less man power and achieve high production. इसमें मैन पावर बहुत कम लगता है और प्रोडक्शन बहुत हाई रहता है। चौथा क्या है, when it cuts the coal, जब ये कोल को कट्स करता है तो it produce a lots of dust, ये बहुत सारा डस्ट प्रोड्यूस करता है। Hence it has a water spraying arrangement, इस कारण से इसके पास वाटर स्प्रेइंग अरेंजमेंट्स होते हैं। फिर क्या है, it is a crawler machine which is electrical driven. ये कैसा होता है, क्रॉलर क्रॉलर माउंटेड होता है और ये इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला होता है, ठीक है। गेट एंड बॉक्स लगा होता है, गेट एंड बॉक्स के द्वारा इसमें पावर का सप्लाई आता है। वाटर स्प्रेइंग होता है। ये कट करता है दस से बारह टन कोल पर मिनट। पर मिनट में अगर पूछा जाए तो दस से बारह टन ये कोल कट करने की कैपेसिटी होता है। ये आपका डायमेंशन है, अलग अलग डायमेंशन, जैसे इसका लेंथ वेरी करता है दस से बारह मीटर तक आपका इसका लेंथ वेरी करता है, लंबाई। वेट देखेंगे तो पचास से सात टन। विड्थ ऑफ कटर देखेंगे तो तीन metre. Dimension change due to availability of different models of continuous miner. Generally इसका तीन मीटर का हेड रखा गया, कटिंग हेड, लेकिन वह डिपेंड करता है कि आपका डायमेंशन या आपका जो सिचुएशन है वो कैसा है, उसके ऊपर भी इसकी डिपेंडेंसी होगी। चलिए अब इसमें कुछ सेफ्टी फीचर्स हैं। सेफ्टी फीचर्स में कौन कौन से हैं कंटिन्यूअस माइनर में?
सबसे पहले मैंने बोला radio remote operation. Radio remote operation का मतलब अगर बोलूँ तो रिमोट कंट्रोल, नॉर्मल आप इसको लिख दीजिए रिमोट कंट्रोल। इसमें ऑपरेटर केबिन नहीं होता है, ऑपरेटर बहुत दूर में खड़ा होकर मशीन को चलाता है। मशीन चलाने से पहले प्री स्टार्ट वार्निंग सिग्नल, ठीक है, प्री स्टार्ट वार्निंग सिग्नल आपकी रहती है। मशीन स्टार्ट होने से पहले सिग्नल देता है, जिससे आसपास जो भी आदमी अगर वहां पास है तो दूर हट जाएगा, तो वह सिग्नल देता है। फिर मैंने बोला मीथेन सेंसर होता है, अगर इसमें stop cutting when methane exceed 0.5%, ठीक है, मीथेन सेंसर होता है अगर 0.5% से ज़्यादा का, ठीक है, अगर 0.5% से ज़्यादा का अगर मीथेन सेंस, मीथेन अगर इसको सेंसेस होता है तो मशीन वहीं पास रुक जाती है। फिर वाटर स्प्रे इंटरलॉक फैसिलिटी, जो मैंने स्टार्टिंग बताया कि मशीन चालू होने से पहले वाटर स्प्रे करती है, और अगर वाटर स्प्रे आपका इतना ज़्यादा हो रहा तो वह, अगर वो वाटर स्प्रे मान लीजिए आपने कई बार देखा होगा कि नॉर्मल अपन ओपन कास्ट में वाटर नहीं भी रहा तो फिर भी चलता है, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, अगर वाटर स्प्रे नहीं हुआ तो मशीन वहीं इंटरलॉक हो जाएगी। लो वाटर या लो प्रेशर स्विचेस रहते हैं, अगर वाटर लो दिखा रहा है या लो प्रेशर दिखा रहा है तो वह बंद हो जाएगा। मास्टर कंट्रोल स्विच है, किसी भी इमरजेंसी के स्थिति पे तुरंत बंद हो जाएगा, सारा का सारा फंक्शन एक सेकंड भी नहीं लगेगा और पूरा का पूरा जैसे होता है ना ओपन कास्ट में all cut off system, all cut off, all cut off system होता है ना, all function cut off system ये होता है ना, तो वैसे ही आपका all function cut off system अगर बोलेंगे बोलेंगे तो इमरजेंसी स्टॉप होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा यूज होने वाली और सबसे हाईली प्रोडक्टिव प्रोडक्शन इसी मशीन का इस समय है। अब जैसे मैंने बोला था कि अब जैसे इतनी बड़ी मशीन यूज कर रहे हैं तो इतनी बड़ी मशीन के लिए हम जनरली ये करते हैं कि जैसे जैसे हमारा जो रूफ है, जो ग्रीन रूफ है, जो जहाँ से हमने कोयला निकाल लिया, तो हमको तुरंत वहाँ पर सपोर्ट डालना पड़ता है। तो हमारे पास दो प्रकार की <clears throat> मशीनें, सॉरी मशीनें जो होती हैं, इसमें आप देखेंगे तो हम बोल्टर मैकेनिक मशीन्स यूज करते हैं। कौन सी मशीन? बोल्टर। बोल्टर मशीन दो प्रकार की होती है, जैसे मैंने बोला आपको, क्वाड बोल्टर।
और दूसरा होता है ट्विन बोल्टर। क्वाड बोल्टर में एक साथ चार वोल्ट हम लगा सकते हैं और ट्विन में एक बार में दो वोल्ट, ठीक है। इसमें क्या रहता है कि एक प्रकार का अगर किसी ने देखा होगा तो ये टेम्परेरी सपोर्ट, जैसे कॉक सपोर्ट रहता है वैसे एक टेम्परेरी सपोर्ट लगाते हैं। यहाँ से मशीन आती है और मशीन एक बार में ऐसे वोल्ट लग के, अच्छा इसमें अपर में भी और साइड में भी वोल्टिंग करने का मैकेनिज्म रहता है। दो प्रकार से ऐसे लिंक रहते हैं, तो आप एक बार में चार भी लगा सकते हैं और एक बार में दो भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो क्वाड बोल्टर इस टाइप का आपका रहता है। अच्छा, ये जो आपका बोल्टर मशीन रहता है जो सीएम के साथ लगता है, तो वह अगर मैं एक घंटे की पर आवरली अगर मैं बोलूँ तो 20 से 25 बोल, क्वाड बोल्टर लगा देते हैं, ठीक है। और जो ट्विन बोल्टर है वह 12 से 15 पर आवर में, सोचिए। और हमारा अगर आदमी जाएगा अंडरग्राउंड में तो पूरे शिफ्ट भर में दो, दो भी मुझे नहीं लगता कि पूरा एक भी कंप्लीट कर दे, दो मुश्किल से भी दो फेस को वह सपोर्ट करके आ पाता है। तो ये अंतर है आपका मैकेनाइजेशन में और नॉर्मल चीज़ों में। तो यहाँ पास से हम इसीलिए पीछे हो जाते हैं, ठीक है। याद रहेगा क्वाड बोल्टर ट्विन बोल्टर कि अगर मैं बोलूँ आपसे कि पर आवर यह कितना कर लेता है क्वाड, तो 20 से 25 वोल्ट और पर आवर में 12 से 15 वोल्ट। अब देखिए इसी के साथ में मैं एक चीज़ और बताना चाह रहा हूँ कि shuttle car, shuttle car same मैंने बोला कि सीएम यूनिट में क्या रहता है कि शटल कार अटैच रहता है। शटल कार के बारे में ये देखिए, ये आपका शटल कार है, ठीक है। ये आपका यूनिट है, ये आपका लोडिंग सॉवल बता चुका हूँ, ये आपका कन्वेयर बूम है, कन्वेयर बूम के साथ ये आपका शटल कार अटैच रहता है, ठीक है। अब शटल कार में अगर आप देखेंगे तो ये आपका चेन लगा हुआ है, ठीक है, फ्लैट बार है ये, और ये चेन लगा हुआ है, और ये बकेट है, ये पूरा पूरा ये बकेट साइज है। जहाँ तक मेरा पेन जा रहा है ये आपका पूरा का पूरा बकेट साइज है। और ये जा करके जो आपका बेल्ट कन्वेयर है, ये आपका चेन कन्वेयर है, चेन कन्वेयर वहां जा करके आपका चालू होता है और वो पूरा का पूरा डंप कर देता है। जैसे कि नीचे के में देखिए डिस्क्रिप्शन इसके बारे में पढ़ लीजिए। It is basically a transport machine which receives coal from continuous manner. ये एक प्रकार का ट्रांसपोर्ट मशीन है जो कि कोयले को रिसीव करता है कंटिन्यूअस मैनर से and discharge into district belt conveyor. वह क्या करता है, डिस्ट्रिक्ट के बेल्ट कन्वेयर पे डाल देता है। सबसे पहली बात तो ये टायर माउंटेड होता है, व्हील माउंटेड बाद टायर माउंटेड।
It has its own chain conveyor. मैंने क्या बोला, ये इसका खुद का चेन कन्वेयर है। By moving the conveyor the entire shuttle car can be loaded and और अनलोडेड। ठीक है, ये आपका जैसे कि मान लीजिए कि ये कन्वेयर बेल्ट है, कन्वेयर बेल्ट से इसे यहाँ ये वाला पोर्शन अटैच कर दिया गया, तो ये क्या करता है कि यहाँ पास कोयला आकर के बेल्ट कन्वेयर से गिर रहा है। ठीक है, तो ये बेल्ट अपना चेन कन्वेयर चालू है, तो चेन कन्वेयर कोयले को यहाँ पास आप लोड कर रहे हैं और ये आकर के पूरा का पूरा यहाँ पास से बकेट फिल कर रहा है, ये पूरा बकेट फिल हो रहा है, पूरा बकेट फिल हो गया। ठीक है, और पूरा बकेट फिल होने के बाद फिर इसको आप क्या करेंगे, जा करके कन्वेयर बेल्ट में अटैच कर देंगे और वो ये फिर से चालू होगा और ये वापस से बेल्ट को पूरी तरीके से खाली कर देगा। ठीक है, तो इसमें चेन कन्वेयर जो बोल रहा है, it has its own conveyor chain, इसमें खुद का अपना कन्वेयर चेन होता है। By moving the conveyor the entire shuttle car can be loaded and unloaded. It can work on a gradient. इसका ग्रेडियंट कितने से कितने तक काम करता है, one in twelve where floor is hard and dry. ये कहाँ काम करता है कि जहां पास ग्रेडियंट जो है वन इन ट्वेल्व से होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होगा, और फ्लोर जो है वह हार्ड होना चाहिए और ड्राई होना चाहिए। ये Emeco Alicon has manufactured shuttle car of आठ टन कैपेसिटी। ये कंपनी है एमिको एलिकॉन जिसने आठ टन, इतना टन कैपेसिटी का शटल कार बनाया है। It can take a right angle turn at a junction of 4.5 metre galleries. साढ़े चार मीटर की गैलरी में जाकर के ही ये राइट टर्न लेता है चौड़ाई की वजह से। इसका स्पीड है, it can run speed up to five kilometre per hour, पाँच किलोमीटर पर आवर से भी स्पीड से ये चलता है। It has F L P motor, ठीक है, फ्लेम प्रूफ जो मोटर होता है वो वाला, ठीक है। It can either diesel operated machine और इलेक्ट्रिसिटी ड्रिवन। जनरली इसे इलेक्ट्रिसिटी ऑपरेटेड, इलेक्ट्रिकल ही ही बनाया जाता है, जन लेकिन आप डीजल ऑपरेटेड जहां पर आपका वेंटिलेशन अच्छा हो वहां भी आप डीजल के द्वारा ऑपरेट कर सकते हैं। ये आपका शटल कार बाहर से है, ये केबिन जो है बैठने के लिए दिख रहा होगा डायग्राम आपको, ठीक है। अब देखिए, जैसे कि हम लोग सेफ्टी फीचर्स की बात कर रहे थे, अब इसमें जैसे टायर माउंटेड मशीन है, ये इलेक्ट्रिकल ड्रिवन भी होता है और बैटरी ऑपरेटेड भी होता है, ठीक है। मुझे डीजल वाला तो डीजल ऑपरेटेड तो पुराना था, वैसे ये इलेक्ट्रिकल और बैटरी ऑपरेटेड जनरली चल रहा है, इलेक्ट्रिकल और बैटरी, डीजल वाला नहीं चलता इस समय, बंद है वो जो, ठीक है, ठीक है। और जो इसका कैपेसिटी है, ठीक है, क्योंकि डीजल ऑपरेट तो हम अंडरग्राउंड से बंद कर रहे हैं, तो मुझे लग रहा है मैंने नोट्स में गलत गलत लिख दिया है। तो ये इलेक्ट्रिकल और बैटरी है और 10 से 20 टन कैपेसिटी तक का भी आपका ये बन चुका है।
तो इसका एक चीज याद रखिएगा कि ये हार्ड फ्लोर, ठीक है, हार्ड फ्लोर और ड्राई, हार्ड फ्लोर के लिए है, ना कि सॉफ्ट के लिए, ठीक है। अगर इसमें वाटर इलेक्ट्रिकल सप्लाई लगभग 1.1 केवी की चाहिए, ये याद रखिएगा, 1.1 केवी इलेक्ट्रिकल सप्लाई के द्वारा ही इसे चलाया जाता है। चलिए, ये आपका कंटिन्यूअस माइनर से रिलेटेड जो अभी सबसे ज़्यादा यूज होने वाली मशीनें हैं उससे रिलेटेड आपका देखिए क्या क्या होता है। कंटिन्यूअस माइनर, कंटिन्यूअस माइनर के साथ आपका होता है शटल कार। ये दो चीज़ें आज हम लोगों ने पढ़ी है। बाकी आपका जो चीज़ें हैं उसको हम कल की सुबह की क्लास में देखते हैं, ठीक है। दो दिन से क्लास नहीं हो रही थी, इस कारण से मैंने आज क्लास जल्द लेकर के सोचा कम से कम आधे घंटे लेके आपकी क्लास हो, ठीक है। किसी कुछ डाउट है तो पूछिए। Sir no voice no video, Banwari Lal ji कहना था 9:17 में। हाँ बनवारी लाल जी थोड़ा बंद किए थे, फोन आ गया था। किसी कुछ डाउट है तो पूछ लीजिए। Anybody have any doubt? Continuous miner और शटल कार से रिलेटेड किसी कुछ डाउट है तो पूछ लीजिए। अच्छा क्या पूछ रहे हैं? हाँ एक जन ने पूछा इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए जनरली पिछली बार जो लास्ट 2015 में पूछा गया उसके अकॉर्डिंग तो पर टन प्रोडक्शन कितना करता है एक दिन पे, इतना ही पूछा गया है, ठीक है। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी जैसे कि आपका ये आप, ये, क्या नाम है, सेफ्टी डिवाइसेस में जैसे आपका क्या लगा हुआ है इसमें सी, जैसे ये देखिए मीथेन सेंसर, तो मीथेन सेंसर पूछा जा सकता है कितने में ये बंद हो जाता है, तो 0.5% मीथेन सेंसर पे बंद हो जाता है। वाटर स्प्रे एंड इंटरलॉक क्या होता है फैसिलिटी, इसके बारे में पूछ सकता है, ठीक है। ये सब चीज़ें इसमें पूछी जा सकती हैं। और इसके साथ शटल कार जो है, शटल कार का आपका, उम, अगर मैं बोलूँ तो शटल कार के बारे में अगर पूछने लायक है तो उसमें चेन के बारे में है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं उसमें पूछने लायक।
To watch the complete video, download the Mining Gyan app from the Play Store. Enjoy a seamless learning experience without interruptions and subscribe to our YouTube channel.